माराज जी कौन सा मंत्र करें पहला परश्ण है को मंत्र क्या जब करें कोई मंत्र जब करना चाहें मतलब अपनी मन से मन से यह पूछ रहा क्यों सा मंत्र जब करें जिसमें उसका स्रद्धा होगा वही मंत्र जब कर सकते हैं चाहे महाधिक बाबा की हो चाहे राजाकृष्ण की हो जया सित्याराम की हो आप हम बोल देंगे तो उसको उसमें रुचि ना हो तो दिख्शा मानने होति है क्या ऐसे तो आजकाल तो देते हैं लेकिन उसका सास्त्रियों रूप से माननता नहीं है सास्त तो जो विधान आई है कि सर्कों दोनों को कपड़े एक पितांबर में नीचिया करके और फिर दिक्षा देते हैं दिक्षा दे के कान में फूर को मारते हैं और वाणी से निकला तीन बार उनको सुनाय जाता है और उ तो गूरुदेब के मंतर देने के बाद यहों कह देते हैं किसी से कहना लेकिन फिर भी मैं इस बात का विरोधनी करूंगा यदि को स्पीकर पर दे रहा है क्योंकि संत महापुरुषों में ऐसी सकती है आप स्पीकर की बात कह रहे हैं यहां बैठे-बैठे जिस भी देश- आप यहें आपको दिख्षा दे सकते हैं यहां तक करफा कर देते हैं सौपन में प्रगटो कर देते हैं और कई बार रूप बदल करके पहुंझ जाएंगे मन रहेंगे तो वही रूप मतलब दो रूप बना लेंगे एक रूप से अपने स्थान पर आए और एक रूप दान करके शिर्षा को दिक्षा भी दिया है उनके उपर कृपा कराए तो जो समर्थ शाली संत है उनके लिए तो हम कोई नहीं नहीं कहें लेकिन जन साधान के लिए तो यही नीम है कि इस पर्ष करके और कृपापुरू का दिक्षा दे और कान में फूक हमारे तीन बार मंत्रों का उनसे भी कराए साथ साथ तो कुछ भी दान है मंत्र दिक्षा के बाकि जो जैसा कर हो सकता उनके पास ऐसी आग्या हो भगवान की समर्थ है कर सकते है बाकि हम यह नहीं कह सकते है गलता है यह भी नहीं कह सकते है ठीक है कहते है कि मैं तीन चार सालों से राम नाम लिख रहा है इन पुस्तकों का क्या करूँ क्या अपने परिजनों से कह दू कि मेरे मरने पर मेरी छाती पिर तो जो मेने राम नाम लेकिंग कह दे तो ठीक कोई बात नहीं लेकिन ये तो प्रोवकर को समरपी तो करें प्रभू के लिक लिक concerned both तो फिर उनका क्या कर देखो जो आपने प्रभू का नाम लिखा है आपको श्यम नहीं पता की लिखने की कितनी महिमा है और लिख करके घर में रखने की कितनी महिमा है प्रभू का नाम जो लिखा हुए घर में जब तक रहेगा उससे पोजिटिव एनरजी मिलती है उसको पुस्प चड़ाओ परणाम करो प्रभू के नाम नाम यह अब है नहीं तो जै तुल्शी का जैसे हम गमला बनाते हैं ऐसी आंगन में गमला सा बना दो उसमें भर दो पूरे कापियों जो लिखी है और उपर से बंद कर दो उपर फे तुल्शी का गमला रख दो और हरोज परिकर्मा करो तो तुल्शी जी की भी परिकर्मा होगी साथ में प्रभू के कितने नाम आपने लेखिए नामों की प्रिकर्मा हो जाएगी तो प्रणाम करो नहीं तो बांध करके गरंथ में पूजा रूम में रखो उनको पूस पिचड़ा है करो प्रहू के नाम को लिखा आपने लकड़ी की पेटी बना है लकड़ी की पेटी बना कर उसमें बहुत बिल्कुब प्रहू के नाम की है